देश और दुनिया की तमाम खबरों से रूबरू रहने के लिए बने रही एक खबर समय जगत के साथ गर में घुसाया जिसका महिला ने विरोध किया तो उसने जान से मारने की धमकी देकर फरार हो गया इसकी शिकायत लेकर महिला तिकुनिया कोतवाली शेत्र के अंतरगरत बेल राया चौकी में करने गई जहां बेल रहा हैं चौकी इंचार्ज नरेश कुमार ने महिला की बात सुनकर उसे अपनी कमरे में ले जाने को कहा और मुबाइल नमबर लेने के बाद उसे तकत पर बैठने को कहा और जब वह उठकर जाने लगी तो इंचार्ज महोदय ने उसका हाथ पकड़ लिया और जब हासन को आरोपी कोई जाच की मांग सौपी है तो अंदर आईगी हम रही जाख बोलं करें लगे है दन में नहीं में तो नहीं तर चौप अलगेकि पैशे ना होई तो मोबाय बेपैसे डाले दुसरे मोबाय से फोन आपिया करो यह सब कहे लगे कप्रे ना होई पैसे के जरूबा है हमसे ले लो एउ सब कहे लोगे पिर बोले कि एके राट की तुबात है मतलब कहीं भी मिल लो फिर हम किना नाइशाब ऐसा नाइश करें हम गरीब हम तो ऐसा गरीज काम करें एसाब बोलें फिर ग्यारा बजे हम घर पर आए गया दर्वाजा खरकाएं फिर हम लोग उठें बिटिया से बिटिया सोय दिया है ह हम उठें फिर दर्वाजा खोलें पर साड़े कपरें हैं दरोगा जी रहें बाहर तो अंदर आगे कहने लगे फिर मुझरिम कहां पप्रे आये हैं बटाये लगे कि बाहर रहे तो मतलब जा अंचान जही पकर नाइप इबा ऐसे बुले फिर अंदर आए बैठे देखे बाइस देश दोहजार अठारा को फूलिस कारेले में चोकी विल्राया थाना तिकुनिया छेत की एक महिला अप्लिकेशन लेके पेस हुई थी जिसमें चोकी प्रभारी विल्राया सहे एक अन व्यक्ति जो है उसको परेशान करने का आरोप लगाया था प्रार्तना पत्र की जांच के लिए तत्काल इंस्पेक्टर महिला थाना और स्रीयो निगासन की छे टीम बठीद कर की गई दोनों अधिकारियों ने मौके पे जाकर जांच की जांच से ये तत्ति प्रकास में आया कि चोकी प्रभाली विल्राया उपनिच्छक मरेश कुमार के द्वारा महिला क प्रत्य सोभनी और मर्यादित भाषा का प्रियोग किया गया है इसमें प्रत्म दस्टे आरोप को सत्य पाते हुए उनको तत्काल प्रभाल से ने लंबित कर दिया गया है और संपूर्प्रकरण की जांच शेत्रा दिकारी पलिया को परारम भी जानती गई है जांच से के न आम खबरों से रूबरू रहने के लिए बने रही एक खबर समय जगत के साथ